दोस्तों, एक सवाल ना अक्सर लोग पूछते हैं कि सर actor बनना है या acting करनी है तो कहाँ से शुरू करें, कैसे शुरू करें। तो यार एक चीज़ मैं बोलता हूँ कि आज का जो टाइम है, इंटरनेट है, यूट्यूब है, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो और हर चीज़ के ऊपर आपको इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है। यूट्यूब पे हज़ारों वीडियोस हैं जहाँ पे acting के बारे में, acting से रिलेटेड हर चीज़ के बारे में आपको वीडियोस मिलेंगे। या इंटरनेट पे इंटरनेट पे भी सर्च करेंगे तो बहुत सारा लिटरेचर हमको वहाँ पे मिलता है। तो ऐसे टाइम में यह सवाल पूछना कि actor बनना है कहाँ से शुरू कैसे करें, कहाँ कैसे शुरू करें, इसका कोई मतलब मुझे लगता नहीं है। अगर आप सर्च करेंगे आपको सब कुछ मिलेगा, आ, पर फिर भी मुझे लगता है कि मैं एक छोटा सा वीडियो मैं आपको बनाता हूँ आपके लिए, जिसमें इस प्रोसेस को शॉर्ट करके एक सिस्टम वाइज मैं आप लोगों के सामने रखता हूँ। तो जैसे सबसे पहले जैसे पूछते हैं सर कहाँ से शुरू करें, कहाँ से शुरू करें मीन्स जहाँ पे आपको शुरुआत तो वहीं से होने वाली है। आपको सपोज घर से कहीं जाना है, यार आप अपने घर में हो और आपको घर से सपोज दिल्ली में हो, दिल्ली से मुंबई आना है, तो कहाँ से शुरू करोगे भाई? आप अपने घर से ही शुरू करोगे। पहले घर से आप रेलवे स्टेशन आओगे, रेलवे स्टेशन से फिर आप ट्रेन में बैठोगे, फिर मुंबई आओगे, यही तरीका है। तो इसी तरह शुरुआत जहाँ पे भी आप हो आप वहीं से शुरू कर सकते हो। तो अब हम बात करते हैं क्या करें, कैसे करें, मतलब कैसे शुरू करें। देखो, सबसे पहली चीज़, कोई भी प्रोफेशन में आपको जाना है तो हमें क्या करना होता है, हमें उस प्रोफेशन के बारे में नॉलेज इकट्ठी करनी है, इन्फॉर्मेशन इकट्ठी करनी है। सपोज आपको डॉक्टर बनना है तो आपको उसके बारे में आपको नॉलेज चाहिए। आप एम बी बी एस करते हैं, आप उसकी पहले प्रिपरेशन करते हैं, एग्ज़ाम देते हैं, सेलेक्ट होते हैं। या मैं कहता हूँ आपको एक ड्राइवर, ड्राइविंग सीखनी है, ड्राइवर बनना है, तो आप क्या करते हैं, आप ड्राइविंग स्कूल जाते हैं, पहले इन्फॉर्मेशन कलेक्ट करते हैं कि मेरे आसपास कोई अच्छा ड्राइविंग स्कूल है, फिर वहाँ जाते हैं, गाड़ी चलाना सीखते हैं, लाइसेंस बनाते हैं, फिर आप गाड़ी चलाते हैं। तो इसी तरह से सबसे पहला काम है, आप जितनी नॉलेज है, जितनी इन्फॉर्मेशन आप इकट्ठी कर सकते हैं उतनी इकट्ठी कीजिए। हज़ारों वीडियोज़ हैं, आप सारे वीडियोज़ देखिए। आपको अगर actor बनना है तो आप जान लगा दो। आप मतलब मैं कहता हूं कि दिन में दस वीडियो देखो, बीस वीडियो देखो, इतने चैनल है, हर चैनल पे अच्छे बुरे सब वीडियो देखो। सब वीडियो देख के आप उसका कंक्लूजन निकालो कि भाई ये वीडियो जिसने बनाया है उसका बैकग्राउंड क्या है, उसने एज एन actor क्या काम किया है, या कोई फिल्में बनाई हैं, सीरियल बनाए हैं, या सपोज अब मैं बोलता हूँ, मुझसे कोई पूछता तो मैं कहता हूँ भाई हमारा आप mediacraft डालो, गूगल पे चेक करो, पूरा डिटेल आएगा, और हमारे कौन से स्टूडेंट कहाँ काम कर रहे हैं, या आप हमारी ऐप है वो डाउनलोड कर सकते हो, सब पूरा ए टू जेड इन्फॉर्मेशन मिलेगी। इसी तरह से वीडियोस देखिए, लोगों के बारे में इंफॉर्मेशन इकट्ठी कीजिए, कौन जेन्युइन है, कौन सही है, किसके ऊपर आप भरोसा कर सकते हैं, क्योंकि वो नॉलेज और इन्फॉर्मेशन होने के बाद, सही नॉलेज और सही इन्फॉर्मेशन होने के बाद ही हम आगे की प्लानिंग कर सकते हैं। तो चलिए, अब हो गया नॉलेज आपने इकट्ठी की, इन्फॉर्मेशन आपने इकट्ठी कर ली, अब क्या चीज़ नेक्स्ट क्या? देखिए, अगर आपको लगता है आप acting कर सकते हैं तो फिर आप उस तरीके से शुरू कीजिए, तो वो मैं आगे आपको बताता हूँ। अगर आपको लगता है कि हम मुझे acting सीखने की ज़रूरत है, मुझे सीखना है, तो फिर आप उस डायरेक्शन में काम कीजिए। देखिए, acting क्लासेस की जहाँ तक बात है, ऑन कैमरा जो Practical ट्रेनिंग की जो बात है, उसके लिए तो मेरा सजेशन यही है कि आप मुंबई में ही सीखिए या जहाँ पे आपको काम करना है। सपोज़ मुंबई में काम करना है तो मुंबई आके मुंबई में ही सीखिए, क्योंकि यहाँ जो लोग सिखाएंगे, कोई भी सिखाएगा तो उनका एटलीस्ट थोड़ा बहुत इंडस्ट्री के साथ टच होता है। उनके कहीं कुछ actor कहीं काम कर रहे होते हैं, कुछ उनका एक नेटवर्क होता है, वो नेटवर्क जितने दिन आप ट्रेनिंग करते हैं तो वो एक नेटवर्क आपको मिल जाता है। और अगर मुंबई नहीं आ सकते हैं या बजट नहीं है, कुछ भी और इशू है और आप सीखना चाहते हैं, तो कोई थिएटर ज्वाइन कीजिए, आसपास ढूंढिए, अपने एरिया में आसपास नेट पे सर्च कर सकते हैं या जो भी है, थिएटर ढूंढिए और थिएटर ज्वाइन कीजिए। थिएटर में थोड़ा टाइम ज़्यादा लगता है, मीन्स जो चीज़ सपोज़ एक तीन महीने का हम लोग क्लास करते हैं, वो तीन महीने में हम लोग एक actor को ऑन कैमरा जो Practical ट्रेनिंग है उसमें <clears throat> prepare करते हैं। वहीं अगर हम थिएटर की बात करें तो थिएटर एटलीस्ट दो तीन साल आदमी को करना पड़ेगा, तब कुछ उसका बेस बनता है, क्योंकि वहाँ प्रोसेस अलग है, यहाँ प्रोसेस अलग है। और थिएटर के लिए मेरा एक सजेशन ये है कि अच्छा थिएटर ग्रुप ही ज्वाइन कीजिए, क्योंकि क्या होता है कि अगर आप सपोज थिएटर करते हैं और मैं जो भी लोग मेरे पास आते हैं या जो मुझसे सजेशन लेते हैं तो मैं उनको एक ही चीज़ कहता हूँ, एटलीस्ट थिएटर करके अगर आपकी लैंग्वेज और वॉइस वो ही सुधर गई ना तो ही बहुत बड़ी बात है। क्योंकि क्या होता है कि सस्ते के चक्कर बहुत छोटे छोटे ऐसे ग्रुप्स बहुत खुल गए हैं, बहुत बन गए हैं, जहाँ पे ना अब कोई पाँच सौ रुपये ले रहा है, कोई हज़ार रुपये ले रहा है, और हज़ार पाँच सौ की बात नहीं है, ठीक है, चलो आपने हज़ार रुपये महीना दे के कोई थिएटर ज्वाइन कर लिया, लेकिन वहाँ आपने तीन साल टाइम दिया तो वो तीन साल वेस्ट हुआ आपका, पैसा तो गया तीन साल में जो भी है तीस चालीस हज़ार आपने दिया, बट टाइम भी जाएगा, टाइम के साथ उस पैसे के साथ और भी चीज़ें आपका कन्वेंस जाता है और बहुत सारी चीज़ें और हैं। तो वो चाहे कान यहाँ से पकड़ो चाहे घुमा के पकड़ो, बात वही की वही है। वही काम आप तीन महीने में कर लेते हैं और वही तीन साल में। तो अगर तीन साल आपने दिया और तीन साल के बाद आपको ये पता चलता है कि नहीं यार आपका डिक्शन ही नहीं सुधरा, आपका लैंग्वेज ही नहीं सुधरा, आपकी जो आवाज़ है उसकी क्वालिटी ही नहीं इंप्रूव हुई, तो वो थिएटर करने का फ़ायदा नहीं है। तो मेरा सजेशन ये है कि अगर थिएटर ज्वाइन करना है तो अच्छा थिएटर ग्रुप ज्वाइन कीजिए जिन्होंने कुछ अच्छे प्रोफेशनल प्लेस किए हो। बेशक वहाँ पे पैसा थोड़ा ज़्यादा लगे, आपको जो रोल है वो थोड़ा देर में मिले, थोड़ा टाइम लीजिए। और अब हम बात करते हैं उससे नेक्स्ट, उससे आगे का क्या स्टेप है।
सपोज़ आप acting जानते हैं या आपकी ट्रेनिंग हो चुकी है, अब हमें क्या करना है, अब हमें जो इंडस्ट्री का जो सिस्टम है उसमें एंटर होना है। उसमें एंटर होने के लिए बेसिक रिक्वायरमेंट होती है, हर हर सिस्टम में एंटर होने की कुछ रिक्वायरमेंट होती है। तो वो सिस्टम आपको, सिस्टम की रिक्वायरमेंट हमें पूरी करनी है। वो अंग्रेजी में एक कहावत है, कहते हैं कि if you are in the system you have to follow the system. आपको सिस्टम को फॉलो करना ही पड़ेगा, दूसरा कोई ऑप्शन है नहीं आपके पास। ज़्यादातर जो लोग यहाँ पे अनसक्सेसफुल होते हैं, जो फेल होते हैं, उसका रीज़न ये है वो सिस्टम को फॉलो नहीं करते। क्योंकि अगर आप सिस्टम को फॉलो करते हैं तो सिस्टम आपको अपने आप कहीं ना कहीं ले जाएगा। वो कहते हैं ना, अगर आप नदी में हो तो बहाव के साथ अपने आप को छोड़ दो, तो वो जो पानी है नदी का बहाव जो, वो आपको कहीं ना कहीं ले जाके किनारे पे लगा देगा। लेकिन अगर आप उस बहाव के अगेंस्ट उल्टा तैरने लगेंगे या अपने हाथ पैर मारने लगेंगे तो फिर वो मामला रिस्की हो जाता है। तो सिस्टम में सबसे पहली चीज़, आपके पास कुछ अच्छे फ़ोटो होने चाहिए। मैं ये नहीं कहता हूँ कि आप पोर्टफोलियो कराओ बीस हज़ार पच्चीस हज़ार, कोई ज़रूरत नहीं है पोर्टफोलियो की, और आज की डेट में नहीं है ज़रूरत। लेकिन अच्छे फ़ोटो आप खिंचाओ, एटलीस्ट आठ से दस अच्छे फ़ोटो आप खिंचवाओ प्रोफेशनल स्टूडियो में जाके, थोड़ा बहुत मेकअप करा के, जहाँ आपका लुक बहुत ज़्यादा चेंज भी ना हो और फ़ोटो थोड़ा एक क्वालिटी आए। क्योंकि जब सेट पे आप जाओगे, काम करोगे, तो वहाँ भी थोड़ा बहुत बेसिक मेकअप होगा, लाइटिंग होगी, तो उसी तरह का एक बेसिक मेकअप, लाइटिंग और थोड़ा बहुत दो चार कॉस्ट्यूम्स में आप आठ दस अच्छे फ़ोटो आप खिंचाओ। बेसिक ये जो फ़ोटो होते हैं ना, ये एक actor का विजिटिंग कार्ड होते हैं। क्योंकि हमारे पास सपोज कोई प्रोफाइल आता है तो हम सबसे पहले फ़ोटो देखते हैं, और अगर उसके फ़ोटो इंटरेस्टिंग है, हमें लगता है कि हाँ फ़ोटो से पता चलता है कि ये आदमी actor है, और फ़ोटो से ही पता चलता है कि ये आदमी किसी काम का नहीं है। अगर फ़ोटो देख के समझ में आता है तो फिर हम उसका आगे वीडियोज़ हम लोग देखते हैं। तो अब फ़ोटो हो गए, फ़ोटो के बाद कुछ अच्छे वीडियोस बनाइए, वीडियो लिंक्स बनाइए, उनको यूट्यूब पे डाल के अपलोड कीजिए एक, ताकि प्रोफाइल में कभी भी कोई आपसे वीडियो लिंक मांगे तो आप भेज सको। और ये एक मेरा दोस्त है कास्टिंग डायरेक्टर, काफ़ी सीरियल्स वगैरह उसने किए, तो उसका एक पोस्ट मैंने फेसबुक पे पढ़ा था, तो उसने ये मेंशन किया था कि अगर आप actor हो तो एटलीस्ट आपके पंद्रह बीस वीडियोस ऑडिशन के या परफॉर्मेंसेस के यूट्यूब पे होना बहुत ज़रूरी है। अगर आप अपने आप को actor बोलते हो और आपसे वीडियो के लिए पूछा जाए और आप ये कहते हो कि नहीं मेरे पास तो है नहीं, तो इसका मतलब नहीं हो, आप actor ही नहीं हो। क्योंकि आज जो भी अपने आप को actor कहता है वो कुछ तो परफॉर्म करता है, कुछ तो करके अपना एटलीस्ट यूट्यूब पे अपलोड करता है। तो अभी फ़ोटो हो गए, वीडियो हो गए, फ़ोटो और वीडियोस मिला के आप एक प्रोफाइल बनाई, थोड़ा बहुत अपनी बेसिक जो पर्सनल प्रोफेशनल डिटेल आप उसमें लिखे, नाम, नंबर, एज, हाइट, आपकी बेसिक एजुकेशन, प्रोफेशनल एजुकेशन क्या है, एक्सपीरियंस क्या है, नहीं है तो फ्रेशर मेंशन कीजिए, और एक प्रोफाइल बनाइए मेल पे भेजने के लिए, व्हाट्सएप पे भेजने के लिए। जिनके आपके पास नंबर है उनको आप व्हाट्सएप पे भेज सकते हैं, और जिनके मेल हैं उनको मेल पे भेज सकते हैं। या बहुत सारी ऐप हैं कास्टिंग की से रिलेटेड, आप उन पे अपना प्रोफाइल अपडेट कर सकते हैं। वेबसाइट्स हैं, उन पे अपना प्रोफाइल अपडेट कर सकते हैं। प्रोडक्शन हाउसेस में आप मेल कर सकते हैं। और आजकल तो सब ओपन हो गया, पहले की तरह नहीं है कि कुछ छुपा हुआ नहीं है। आपको कास्टिंग से जान कास्टिंग की सारी जानकारी आपको इंटरनेट इंटरनेट पे मिलती है। कास्टिंग जो डायरेक्टर है, कास्टिंग डायरेक्टर्स के फ़ोन नंबर, ऑफिस के एड्रेस सब आपको मिल जाते हैं। तो इतना ओपन और इतना इजी हो गया है कि हमें मतलब ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है, हमें सिर्फ एक्शन करने की ज़रूरत है। अगर इतना होने के बाद भी हम ये पूछें क्या करें, कैसे करें, पता नहीं, ये नहीं, वो नहीं, तो इसका मतलब कंफ्यूजन कहीं आपके अंदर ही है। ठीक है, अभी तो हमने जब शुरू किया था तो हमें तो पता ही नहीं, हमें तो मैं जब मुंबई आया था तो मुझे तो एक साल यही नहीं पता था मैं जाऊँ कहाँ। और आज तो ऐसा हो गया कि आप अपने घर से वहाँ से आप अपना फ़ोटो वीडियोस बना के मेल कर दो, या यहाँ पे भी आके भी करते हो तो आप घर बैठे आपका उस, वो स्ट्रगल ख़त्म है ना। आपको ऑफिस ऑफिस जाना है, मिलना है, वहाँ लाइनों में लगना, वो तो ख़त्म है। आप अपने घर पे बैठिए, पूरा वेबसाइट पे रजिस्टर कर सकते हैं, मेल कर सकते हैं। दिन में सौ लोगों को मेल करो, दो सौ लोगों को मेल करो, और अगर आपके प्रोफाइल में दम है, वीडियोस में दम है, आपको हफ्ते में, दस दिन में, महीना तो बहुत हो गया, तो इतने टाइम में आपको ऑडिशन के लिए कॉल आना शुरू हो जाता है, काम के लिए कॉल आना शुरू हो जाता है। अभी आपने प्रोफाइल भेजना शुरू कर दिया, मेल करना शुरू कर दिया, या आपने वेबसाइट वेबसाइट पर रजिस्टर किया। अभी क्या होगा नेक्स्ट नेक्स्ट जहाँ भी आपका प्रोफाइल सूट होगा, जहाँ भी आपके लायक काम होगा, वो लोग आपको कांटेक्ट करना शुरू करेंगे। सपोज़ कुछ बड़े प्रोजेक्ट हैं, बहुत सारी ऐसी भी, बहुत सारे लोग आपको इंट्रोडक्शन के लिए बुलाएंगे, बहुत सारे लोग ऑडिशंस के लिए भी बुलाएंगे जहाँ कहीं आप शॉर्ट लिस्ट होते हैं। और बहुत सारे ऐसे भी हैं, अगर आपके वीडियोस अच्छे हैं और उनको लगता है भाई इस आदमी का ऑडिशन लेने की ज़रूरत नहीं है, तो वो डायरेक्ट शूट पे भी बुलाएंगे। ऐसे भी हैं जो आपको ये कहेंगे कि सर आ, कल से शूट है या परसों से शूट है, ये आपका कैरेक्टर है, ये बजट है। ऐसे भी हैं, क्योंकि मेरा अपना एक्सपीरियंस है कि मैंने ऐसा बहुत ज़्यादा ऑडिशंस नहीं दिए, बहुत ज़्यादा मैंने अपना प्रोफाइल सर्कुलेट नहीं किया। गिनती के दस पंद्रह कोऑर्डिनेटर थे, कुछ कास्टिंग वाले थे, मुझे वही लोग महीना भर बिजी रखते थे। तो ठीक है, फ़ोन आते थे, हाँ सर क्या कर रहे हो, कल क्या कर रहे हो, आपका कल हाँ फ्री है, अच्छा ये सीरियल है, ये प्रोग्राम है, ये ये है, आप बजट इतना है, आप करोगे, करना है हाँ करो, नहीं करना ना कर दो, उसमें कोई दिक्कत ही नहीं है। तो ये इन शॉर्ट ये एक कंप्लीट प्रोसेस मैंने इन शॉर्ट आपको बताया है, जो पूरा प्रोसेस है जिसको हम बहुत मतलब सैकड़ों वीडियो में हम डिस्क्राइब करें, वो पूरा प्रोसेस मैंने आपको एक वीडियो में इन शॉर्ट मैंने बता दिया है। आपको यही करना है। और मुझे लगता है कि आपके जो है, जो भी आपके मन में सवाल होंगे इस चीज़ को लेके, तो उनका कुछ तो आपको जवाब मिला होगा। तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बेस्ट ऑफ लक।